देश में कोरोना एक बार फिर रफतार पकड़ रहा है राजधानी दिल्ली और महराश्च्र समेथ कई राजियों में कोविट के मामलों में बढ़ोतरी देखी जा रही है बीते 24 घंचों में कोरोना के 3038 मरीज सामने आए हैं इस दोरान लगबग 2,029 लोग कोरोना से ठीक हुए जबकि घातक वाइरस ने 9 लोगों की जान ले ली बता दे के पिछले एक महिने में नए मामले में लगबग 9 गुना बढ़ोतरी देखने को मिली है तीन मार्च को जहां 334 केसि सामने आए थे तो 29 मार्च के बाद से रोजाना 3,000 से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं नए केस में बढ़ोतरी के चलते पिछले एक महिने में अक्टिव केसिस में भी साड़े साथ गुना की बढ़ोतरी हुई है तीन मार्च को अक्टिव मरीजों की संख्या 2686 थी जो सोमार को बढ़कर 21,189 हो गई ये संख्या अक्टूबर के बाद सबसे ज्यादा है वही मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक देश में कोविट के नए मामलों में व्रिद्धी के लिए ओमीक्रोन का नया वैरियंट XBB 1.16 जिम्मेदार है विशेशक्यों का कहना है कि कोरोना के इस स्ट्रेड ने ज्यादा गंभी रूपधारन नहीं किया है लेकिन इस वैरियंट ने तेजी से लोगों को संक्रमिच जरूर किया है जिस कारण अचानक से कोविट के मामलों में बढ़ोतरी रेखने को मिली उधर केवल उत्तर प्रदेश की बात करें तो नोईडा में तेजी से बढ़ रहे कोविट केस के लिए ओमीक्रोन का सब वैरियंट XBB 1.16 जिम्मेदार है हालिया मामलों में जीनोम एनलिसिस से ये बात सामने आई है नोईडा में ज्यादातर मरीजों में ये सब वैरियंट ही है इसके अरावा XBB 1.5 और XBB 2.3 सब वैरियंट के मरीज भी पाए गए है बता दे कि बीते कई दिनों से कोविट केसे में बढ़ोतरी केवल भारत में ही नहीं बलकि दुनिया भर में देखी जा रही है विश्मस्वास के संगचन के मुताबिक दक्षिन पूरवेशिया शेत्र में नए मामलों में अचानक बढ़ोतरी देखी गई रिपोर्ट्स में बताया गया कि भारत में नए मामलों में 437 फीजदी की वृद्धी दर्श की गई है इसके लिए नया ओमीक्रोन वेरियंट XBB.1.16 जिम्मेदार है बात करें इसके लक्षनों की तो इसमें कोई नया लक्षन देखने को नहीं मिला है कोविट के पुराने वेरियंट के लक्षन जैसे ठकान, गले में खराश, सिर्दर्द, मास्पेशियों मिदर्द, नाग बहना और खासी आदी इस वेरियंट के भी लक्षन हो सकते है इसके अलावा कुछ लोगों को पेट दर्द और बेचैनी और दस्त की शिकायत भी हो सकती है ऐसे में अगर किसी को ये लक्षन नजर आते हैं तो सबसे पहले अपने आपको आईसोलेट कर ली और फिर कोरोना की जांच जरूर कराएं वही मौसम बदलने के साथ ही फ्लू के मामलों में भी बढ़ूतरी हुई है जिसके लक्षन भी कोरोना जैसे है हो सकता है कि आपको सामान्य फ्लू हो इसलिए बिना जांच कराएं और डॉक्टरी परामर्ष लिए कोई भी मेडिसिन ना ले वही स्वास्य मंत्राले की ओर से कहा गया है कि जुकाम खासी को नजर अंदाज ना करें और कोरोना की जांच कराएं कोरोना के बढ़ते मामलों की बीच आप अपना और अपने परिवार का खास ख्यार लखें इसके साथ ही मास्क लगाना बिलकुल न भूले फिलाल इस स्पेशल रिपोर्ट पर बस इतना ही देश और दुनिया की बागी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चैनल को अवेल आइकन दबारा बिलकुल न भूले